मेरे प्यारे साथियों, जैसा कि आपका एग्ज़ाम की घड़ी बहुत ही नज़दीक आ गई है, ऐसे में कितने बच्चे सोच रहे होंगे कि एग्ज़ाम की copy kaise likhen जिससे एग्ज़ामिनर यानी कॉपी चेक करने वाले हमें ज़्यादा से ज़्यादा नंबर दे सके, और कौन से ऐसी चार गलतियाँ कॉपी में ना करें जिससे हमारी नंबर ना कटे। तो इसी बात पर आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को बिना देरी के हुए स्टार्ट कर दें। इसके पहले हम आपको बता दें कि अगर आप चैनल पर हमारे नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर वीडियो को लाइक करना ना भूलें। ये चार ऐसे कौन सी गलतियां हैं जिसके विषय में आज हम चर्चा करने वाले हैं जो आपको एग्जाम में नहीं करना है। तो पहल का कह रहा है कि परीक्षा में copy kaise likhe कि एग्जामिनर दे दे फुल में फुल मार्क्स। यह चार स्टेप परीक्षा में जरूर फॉलो करें। पहल का क्या है, क्वेश्चन पेपर तथा उत्तर पुस्तिका मिलने के बाद क्या करें। एग्जाम में बच्चा सोचता है कि जब हमको दोनों मिल गया उसके बाद हम क्या करें, क्या क्या भरे, क्या क्या नहीं भरे। तो क्या होगा, तो जैसे ही आपको उत्तर पुस्तिका मिलता है उस पर क्वेश्चन मत करने लगे। पहले आपको जैसे ही आपको क्वेश्चन पेपर मिल गया, उत्तर पुस्तिका मिल गया, तो उस पर डायरेक्ट क्वेश्चन मत करने लगिए उत्तर पुस्तिका पर। उस पर सबसे पहले क्या करना है, तो उस पर सबसे पहले आपको पहले अपना नाम लिखना है अच्छी तरह से, roll number, question paper number आदि सही से भरना भरे, नहीं तो नहीं तो क्या हो जाएगा, आपका कॉपी चेक नहीं होता है। मतलब आप अपना नाम सही से नहीं लिखेंगे, क्वेश्चन पेपर नंबर नहीं सही लिखेंगे, O M R sheet number अच्छी अच्छा से नहीं लिखेंगे, जौन जौन चीज़ नहीं दिया दिया है उसको अच्छा से अगर आप नहीं लिखते हैं तो आपका क्वेश्चन पेपर चेक नहीं होता है। ठीक है, तो आप जितना भी आप लिख दीजिए, जितना भी उत्तर पुस्तिका में लिख दीजिए, जितना भी क्वेश्चन लिख लीजिए, अगर यह आप सही से नहीं भरते हैं उत्तर पुस्तिका ओ एम आर शीट पर, तो यह आपका क्वेश्चन आंसर शीट चेक नहीं होता है, साथ ही ओ एम आर शीट भी चेक नहीं होता है। ठीक है, तो आपको क्या करना है, तब सही से सभी पहले नाम, रोल नंबर यह सब सही से भर लें, तभी आपका क्वेश्चन सही होगा। तो फर्स्ट बात हमें उम्मीद है कि आपको समझ में आया होगा क्या करना है। तो पहिलका में आपको करना है कि क्वेश्चन पेपर तथा उसकी पुस्तिका मिलने के बाद आपको पहले क्वेश्चन नहीं करने जाना है, पहले आपको नाम सही से लिखना है, रोल नंबर और क्वेश्चन पेपर नंबर, यानी आपका सीरियल वाइज आपको लिख लेना है। क्वेश्चन पेपर नंबर क्या है, O M R sheet number क्या है, अपना सिग्नेचर कर देना है, जहाँ जहाँ आपका शिक्षक सिग्नेचर करेंगे वहाँ वहाँ आपको करवा लेना है। ठीक है, अब चलते हैं दूसरा नंबर। दूसरा नंबर आपको क्या नहीं करना है, आंसर शीट पर कैसे लिखे जिसको देखकर एग्जामिनर पूरा पूरा मार्क्स दे दे। मतलब एग्जामिनर देख के आपको क्वेश्चन पेपर आंसर शीट देखकर आपका एग्जामिनर खुश हो जाए, मतलब चेक करने वाला आपका खुश हो जाए। ठीक है, तो देखिए क्या करना है, तो कॉपी को एकदम सुंदर तरीके से लिखें, यानी आपकी लिखावट सुंदर होनी चाहिए। यह आपके लिए एकदम इम्पोर्टेंट बात है। आपका लिखावट अच्छा रहेगा तभी आपको मार्क्स मिलेगा। जैसे चार नंबर का हो जाएगा आपका, चार नंबर का कौन आपको मिलना है, चार नंबर किसी पाँच नंबर लेके चलिए, पाँच नंबर मिल रहा है। अगर आपका लिखावट नहीं है तो दो नंबर देंगे, आप कितना भी लिख दिए। अगर आपका पाँच नंबर का है, अगर आपका लिखावट भी सही है, आप अच्छा तरह से लिखे भी हैं तो पाँच में पाँच मिलेगा। आपका अगर लिखावट सही है, आप अच्छा तरीके से नहीं लिखे, मतलब उस क्वेश्चन को वेल डिफाइन नहीं किए हैं, तो आपको तीन नंबर मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे क्या बनता है, तो आपकी लिखावट अच्छी होनी चाहिए। उसके बाद जिससे एग्जामिनर आपकी कॉपी को देखकर फुल में फुल मार्क्स दे देगा, क्योंकि एग्जामिनर के पास कॉपी चेक करने का बहुत ही कम समय होता है। मतलब एक कॉपी को उसको 10 या 15 रुपया मिलता है तो वह सोचता है कि कितना ज़्यादा हम कॉपी चेक कर दें कि जिससे हमको ज़्यादा से ज़्यादा पैसा अर्जित हो जाएगा। इस कारण वह कॉपी पर, एक कॉपी पर बहुत कम समय देता है, यानी 10 मिनट समय देता है एगो कॉपी पर। ठीक है, क्योंकि विद्यार्थियों की संख्या क्या होती है, बहुत ही अधिक होता है। तो ये दूसरा नंबर हमको क्या कर रहा है, तो पहल का क्या हो गया कि नाम उम हमको सही से भरना है। दूसरा का नंबर क्या कह रहा है, तो दूसरा का नंबर कह रहा है कि आंसर शीट कैसे लिखें, ओ एम आर कैसे भरे। तो ओ एम आर भी भरने है तो आपको पचास को भरना है, पचास को सौ का अगर है आपका मैथ है तो सौ में से पचास बनाना है तो पचास को भरना है। अगर उससे ज़्यादा भरते हैं तो आपको कोई भी फायदा नहीं होगा, पचासी को पहला गिना जाएगा। और इस पर आगे चर्चा और करेंगे ओ एम आर पर। तो चलिए देखते हैं तीसरा नंबर। तो तीसरा नंबर कह रहा है क्वेश्चन का आंसर लिखते समय यह निम्नलिखित बातें का ध्यान दें। क्वेश्चन का जब आंसर लिखते हैं आप तो हबराई में लिखकर उस क्वेश्चन का नंबर उस क्वेश्चन में दे देते हैं और उस क्वेश्चन का मतलब दूसरा क्वेश्चन का नंबर आप पांचवा क्वेश्चन में दे देते हैं और पांचवा क्वेश्चन का नंबर दूसरा में दे देते हैं, तो आपका दोनों क्वेश्चन गलत हो जाता है। तो वैसे में क्या करना है, तो क्वेश्चन का नंबर लिखकर आंसर दें। मतलब आपको पहले क्वेश्चन का नंबर लिख लेना है, कौन दूसरा का लिख रहे हैं तो दूसरा का, और यहाँ पे क्या लिख देंगे तो आंसर लिख देंगे या उत्तर लिख देंगे। ठीक है, यहाँ पे क्वेश्चन का लिख देंगे, आपको पूरा क्वेश्चन उतारना नहीं है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, मेन मेन पॉइंट उतार देना है। जैसे हमको लिख देना है क्या, तो लिखना है कि प्रतिस्थापन विधि क्या होता है, तो पहले प्रतिस्थापन विधि लिखकर उसको क्या करेंगे अंडरलाइट, और इसके बाद क्या कर देंगे इस तरह एरो देके और उसके बाद लिखना स्टार्ट करेंगे, जिससे एग्जामिनर को साफ सुथरा मिलेगा और वह सट सट आंसर दे के आगे बढ़ जाएगा। तो क्वेश्चन का नंबर लिखकर आंसर दे, ज़्यादा उत्तर पुस्तिका को काट कूट ना कर, में काट कूट ना करें, मतलब ज़्यादा आपको काट कूट नहीं करना है। जैसे आपका गलत हो गया तो गलत हो गया तो उसको इस तरह से भोंकना नहीं है पूरा, इस तरह से इस तरह से आपको क्या करना है तो एक सीधा सा लाइन खींच देना है उस पर। जैसे आपको हाँ ये पुस्तिका गलत लिखा गया हमसे, तो इसको क्या करना है सीधा काट देना है, आपको इस तरह से भोंक नहीं देना है। ठीक है, जिससे आपका क्वेश्चन आंसर शीट खराब हो जाता है, बीच बीच में आपका खराब हो जाता है। ज़्यादा उत्तर पुस्तिका को काट कूट नहीं करना। अगर बीच में कोई शब्द गलत हो जाए तो उसे वैसे ही छोड़ दे। जैसे आप लिख रहे हैं, पाँच नंबर का सवाल लिख रहे हैं, इतना में हुआ, ठीक है, और यहाँ पे हमको गलती हो गया एगो वर्ड, तो उसको उसी तरह छोड़ दे, क्योंकि उतना एग्जामिनर आपको ध्यान नहीं देगा, उतना में आपको कौन ज़्यादा ध्यान देने जाएगा। वैसे ध्यान दिया जाए तो एगो कॉपी पर साठ मिनट यानी एक घंटा लग जाएगा, आधा घंटा, तो उतना तो समय नहीं लेंगे, काहे कि विद्यार्थियों की संख्या तादाद अधिक होती है। हमें हमेशा मेन पॉइंट को क्या कर दे, अंडरलाइन कर दे, ठीक है। जैसे मेन पॉइंट यहाँ पे पुस्तिका हो गया तो इसको क्या कर दिए, अंडरलाइन कर दिया, ठीक है। जैसे उन्नीस सौ पंचानवे हो गया तो उसको अंडरलाइन कर देंगे, ठीक है। उसी तरह देखते हैं चौथा नंबर, चौथा नंबर क्या है, ठीक है। तो यह सभी आपको ज्ञात, ये चौथा नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए है, ठीक है। तो इसको आप एकदम ध्यान में रख के जाइएगा। आंसर शीट को एकदम सीधा एवं साफ सुथरा रखें। कितना बच्चा आंसर शीट को मोड़ चमोड़ देता है, लेकिन आपको एकदम सीधा रखना है, उस पर अच्छा से लिखना है और साफ सुथरा रखना है। उस पर ज़्यादा इधर उधर काट कूट, इधर उधर अपना सिग्नेचर उग्नेचर नहीं करना है, जहाँ कहा जाए वहीं करना है। और आंसर शीट तथा ओ एम आर शीट पर वाइटनर का प्रयोग कदाचित ना करें, ये तो एकदम आपको एथी है। आप ओ एम आर शीट हो या वाइट एथी आपका आंसर शीट हो, उस पर कभी भी का का प्रयोग ना करें, वाइटनर नाखून का प्रयोग ना करें, यह तो आपको बिहार बोर्ड द्वारा ही जारी किया जाता है, हम आपको बता रहे हैं। और तीसरा नंबर, परीक्षा में ब्लू और ब्लैक पेन का ही प्रयोग करें। परीक्षा में कितना बच्चा क्या कर देता है तो जेल पेन लेके चल जाता है, लेकिन आपको क्या करना है, जेल पेन नहीं ले जाना है, ब्लू तथा ब्लैक पेन का ही उपयोग करना है। ब्लूओ में जेल पेन आता है लेकिन आपको नहीं ले जाना है, क्या लेना जाना है तो बॉल पेन ले जाना है, ठीक है। जौन मिलता है लिंकलाइजर ये सब हो गया, ठीक है, अग्नि का वह सब लेके जाना है, ब्लू पेन ब्लैक पेन। और इसका प्रयोग को छोड़कर कोई दूसरा का उपयोग ही ना करें। इतना दो को पेन आप ये उपयोग कर सकते हैं, ब्लैक ब्लू दोनों से लिख सकते हैं। एक मतलब ब्लैक से का लिखिए तो मेन पॉइंट लिख दिया और ब्लू से का लिख दिया तो उसका आंसर लिख दिए, तो ऐसे कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा दूसरा कलम का उपयोग नहीं करना है। उत्तर पुस्तिका में कोई भी अनाप शनाप बातें ना लिखें, जैसे गाना और पैसे ना चिपकाएं। यह तो मेन पॉइंट है। कितना बच्चा क्या करता है, आंसर नहीं आता है तो ध के गाना चिपका देता है और ना तो पैसा चिपका देता है, तो ऐसे नहीं लिखना है, ठीक है। और ना ही आपको एक दिल का फिगर बनाना है। कितना बच्चा दिल का फिगर बना के बीच में से काट देता है, लेकिन आपको ऐसा नहीं करना है, ठीक है, कदाचित नहीं करना है। एगो आदमी हमारा ही साथ एगो बच्चा परीक्षा दिया था, जिसने क्या किया था तो दिल का फिगर बना दिया था, उसको क्या कर दिया गया, फेल हो गया, वह फेल हो गया, क्योंकि उसी सब्जेक्ट में किसमें बनाया था तो मैथ में बनाया था, और उसी सब्जेक्ट में उसको क्या लगा था तो क्रॉस लगा था। तो ऐसे बातें नहीं करें, ठीक है, क्योंकि हर एक एग्जामिनर का दिमाग ऐसा नहीं होता है, ठीक है, चेक करने वाला कॉपी को। तो इसी सभी बातों को आप अपने ध्यान में ब-, बैठा लें। हमें उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट।